भारतमाला योजना के राष्ट्रीय राजमार्ग एक सौ उन्नीस ए पटना आरा सासाराम फोर लेन सड़क निर्माण कार्य का प्रारंभिक अधिसूचना जारी होने का रास्ता साफ हो गया है। बता दें कि इस प्रकार परियोजना को लेकर जिले के तिरपन राजस्व ग्राम के भूमि का अधिग्रहण कार्य करना है, जिनमें से इकतीस राजस्व ग्राम के अधिग्रहण का काम पूरा भी किया जा चुका है। मिली जानकारी के अनुसार इस सड़क परियोजना को लेकर जिले के पांच प्रखंडों के तिरपन राजस्व गांव के भूमि को अधिग्रहित किया जाएगा। राष्ट्रीय राजमार्ग एक सौ उन्नीस ए सड़क के निर्माण से बिहार का दक्षिणी छोर को बिहार के उत्तरी छोर से जोड़ा जाएगा। ऐसे में सासाराम से सीतामढ़ी जाने में काफी समय की बचत होगी। गौरतलब है कि इस सड़क परियोजना के निर्माण कार्य को लेकर तरारी प्रखंड के पंद्रह राजस्व ग्राम, चरपोखरी प्रखंड के बारह, गढ़हनी प्रखंड के दस, उदवंत नगर प्रखंड के दस तथा कोइलवर प्रखंड के पांच राजस्व ग्राम की भूमि अधिग्रहित की जाएगी। सरकार के द्वारा निर्देश दिए जाने के बाद जिला भू अर्जन कार्यालय के द्वारा परियोजना में शामिल सभी राजस्व ग्रामों की भूमि का सत्यापन का कार्य शुरू कर दिया गया है। भौतिक सत्यापन कार्य पूरा करने के बाद जिला भू अर्जन कार्यालय द्वारा जमीन अधिग्रहण को लेकर थ्री ए नोटिफिकेशन की कार्रवाई भी शुरू की जाएगी। गौरतलब है कि एन एच एक सौ उन्नीस ए फोर लेन सड़क जिले के तरारी अंचल के महादेवपुर मौजा में प्रवेश कर कोइलवर अंचल के जलपुरा को पार करते हुए सीतामढ़ी तक जोड़ने वाली सड़क में जाकर मिलेगी। इसको लेकर एन एच ए आई द्वारा नक्शा भी साइट पर जारी कर दिया गया है। जिले में इस सड़क परियोजना को लेकर अधिग्रहित की जाने वाली भूमि को लेकर तिरपन राजस्व मौजा एन एच ए आई द्वारा अधिसूचित किए गए हैं, जिनमें से अब तक जिला भू अर्जन कार्यालय द्वारा इकतीस राजस्व मौजा का भौतिक सत्यापन कार्य पूरा भी कर लिया गया है। इसमें तरारी अंचल के महादेवपुर, अकरौंज तरारी, बड़ाका गांव, सुरमना, भदसेरा, इठरी, रनी, निर्भडेरा, किरतपुर, गाजडोही, कुरमोहरी, धनगावा, चरपोखरी अंचल के सोनवर्षा, कुसुमही, कुम्हैला, सोनरपुर, केसोपुर, गढ़हनी अंचल के करनौल, काउप, धनधौली, पररिया, गढ़हनी, धमनिया, बरौरा, बगवा तथा उदवंत नगर अंचल के डेमहा, एडौरा, कसाप, उदवंत नगर मौजा शामिल है। वहीं जिन राजस्व मौजा को अब तक भौतिक सत्यापन कार्य नहीं हुआ है, उसमें महेश डी, चनिया डी, जयरामपुर, कोड़ी, चांदी, गढ़ा, असनी, पियनिया, देवरिया, खजुआता, बकरी, खनगांव, कुसिहान, मानपुर, गुड़ी तथा जलपुरा राजस्व ग्राम शामिल है। बताते चले कि भारतमाला सड़क परियोजना के अंतर्गत बनने वाले एन एच एक सौ उन्नीस ए फोर लेन भोजपुर के तरारी अंचल के महेरसीडीह, महादेवपुर, अकरौंज, तरारी, बड़का गांव, सुरमना, बदसेरा, डुमरिया, इठरी, रनी, निभडेरा, किरतपुर, गाजोडीह, कुरमोरही होते हुए धनगामा से चरपोखरी अंचल के सोनवर्षा, कुसुमही से होकर कोड़ी से गढ़हनी अंचल के करनौल में प्रवेश कर फिर उदवंतनगर अंचल के डेम्हा, एरौरा, कसाप, उदवंतनगर, गढ़ा, असनी, पियनिया, देवरिया, खजुआता, बकरी होते हुए कोइलवर अंचल के खनगांव, कुसिहान, मानपुर, गुड़ी तथा जलपुरा होते हुए पटना जिला में प्रवेश कर जाएगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।